लाइव नियूज खबर तो पक्की है कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और मैं पंजाब के लोगों से एक बड़ा गंबीर सवाल पूछना चाहता हूँ मेरी बात को गौर से सुनिये और जो माताए बहने यहां मुझे सुनने आई है और जो माताए बहने घर में टीवी पे मुझे सुन रही हो तो मेरी बात को गौर से सुनिये आप कलपना कीजिये आपके पास बंगलो है गाड़ी है खेत है खलिहान है अच्छी खासी कमाई है सुक्चेन की जिंदगी है कोई कमी भगवान ने रखी नहीं है कोई कमी गुरु महराजों ने रहने नहीं दी है सब कुछ है कलपना कीजिये लेकिन आपका जमान बेटा नसे की लट पे चड़ गया उसमें ही अगर डूब गया मेरी मात आए बेहने मुझे बताएं ये मिलकत आपके किस काम आएगी ये बंगला किस काम आएगा ये गाड़ी किस काम आएगी अगर बेटा बरबाद हो गया तो आपके लिए क्या बचेगा आपके संतान बरबाद हो गये तो आपके लिए क्या बचेगा क्या मेरी माताओं बेहनों को उन्होंने जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए हम्रें एक माहोल बनाना जरूरी है के नहीं है नसे से मुक्ति का अभीयान हर माहर परिवार हर परिवार को बचाना उनके सपनों को साकार करने लिए जरूई है के नहीं है भाईयों बेनों यह मुहीम किसी के खिलाप नहीं है दिल में बड़ा दर्द होता है मैंने पंजाब की धर्ती पर काम किया है पंजाब का मुझे पर कर्ज है कि मैं कर्ज चुकाना चाहता हूं मैं इस युवाद पिड़ी को बचाना चाहता हूं दोस्तों मेरी माताओं बेहनों मैं आपके दुख को समझता हूं मैं आपको संतानों को एक सुरक्षा का बास्तावन देना चाहता हूं आप मुझे आशिरवात दिजिए पंजाब के उजबल भविष के लिए आशिरवात दिजिए हमारी नई पिड़ी के लिए आशिरवात दिजिए यह सत्ता का खेल नहीं यह सत्ता की भूक है आपने मुझे प्रदान मंत्री बना दिया prompts अरे लोग 6-6 मेने प्रदान मत्री रह करके भी जिन्दगी में बहुत संतोस अनुभव करते हैं मुझे तो आपने दोवदो बार बनाया है मैं आपके लिए मेरी जिन्दगी खपाना चाहता हूँ मैं अपने सुक के लिए नहीं हूँ मैं आपके सपनों के लिए हूँ मैं आपके सपनों को साकार करने के लिए हूँ और इसलिए अगले पांच साल अगले पांच साल नवा पंजाब का समय होगा विस तारिक को इसी संकल्पे के साथ एंडिये को जिताने के लिए वोट देना है